DARK HORSE. DARK HORSE मतलब होता है छुपा रुस्तम। अब इस पर कैसे जो है हम वर्ड बनाएंगे, कैसे सेंटेंस बनाएंगे, ये देखना है। आपका क्वेश्चन है कि तू निकला छुपा रुस्तम, तो छुपा रुस्तम का अंग्रेजी हो गया DARK HORSE। अब इसको टेंस के अनुसार अरेंज कर देंगे। आपका क्वेश्चन है तू निकला छुपा रुस्तम, तो तू, तू मतलब यू, तो कहिए कि यू केम आउट मतलब तू निकला, और क्या निकला? छुपा रुस्तम। तो कहेंगे as a DARK HORSE, you came out as a DARK HORSE, तू निकला छुपा रुस्तम। कहा जाए कि वह निकला छुपा रुस्तम, तो यहां पर चेंज कर देंगे, सिर्फ सब्जेक्ट को चेंज कर देंगे, यानी कि कह देंगे कि वह निकला छुपा रुस्तम, तो कहिए कि he came out as a DARK HORSE। किसी का नाम रखकर भी कह सकते हैं कि सुनील निकला छुपा रुस्तम, राकेश निकला छुपा रुस्तम, मोदी निकले छुपे रुस्तम, लालू निकले छुपे रुस्तम। तो किसी का नाम रख दीजिए, तो क्या करेंगे, यहां पर चेंज कर देंगे। जैसे अगर राजन को अगर कहना चाहते हैं कि राजन निकला छुपा रुस्तम, तो कहिए कि Rajan came out as a DARK HORSE। चूंकि अगर आपको नियम पता चल गया तो सेंटेंस बना सकते हैं और इंग्लिश बोल सकते हैं। ओके, यानी कि सेंटेंस नंबर 2 और ये रहा सेंटेंस नंबर।
The first step towards achieving your dreams is having the right coach. Get the best education with English Plus by Sanjeev Siwani and make your spoken English dreams come true. Download the app now.